दोस्तो अगर आप खेसारी लाल यादो जी का फैन है न तो इस वीडियो को पूरा देखकर कोमेंट किजिएगा और दोस्तो मैं ये पहले क्यों बता रहा हूं कि इसमें खेसारी लाल का रियल सच यानि कि बिल्कुल आप लोग को इस वीडियो में उनका सचाई देखने को मिल जिसको देखकर आप लोग भी ऐसे बोलिएगा जानने से पहले नमसकार मैं सोनू आप सभी को हमारे चैनल पे श्वागर्थ है तो दोस्तो शक्त से पहले स्क्रीन पे इनका वीडियो देख रहे होंगे जो वीडियो इनका लगभाग 10 साल पुराना है इसमें आप वही खेस लाल यादव जी को देख रहे हैं जो पहले दिखते थे लेखिन आईए एक आदमी का ब्यान सुनिए वो क्या कह रहा है और कैसे रोते विलगते हुए कैसा इंटर्विव में अपने बता रहे हैं दोस्तों उमीद करते हैं वीडियो क्लिप आप लोग देख लिए होंगे दोस्तों इस वीडियो क्लिप यह वही जो इस इनसान को इस्टार बनाने में बहुत बरहात है और दोस्तों मैं इसका ही वीडियो क्लिप देखा रहा हूं लेकिन इनके साथ रहने वाले बहुत ऐसे कलकार है जो कलकारी छोर के अभी क्या-क्या बेच रहे हैं और अपना जीवन चला रहे हैं दोस्तों मैं यह क्यों बता रहा हूं यह खेसारी लाल का रियलेटी है यह जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं बता रहा हूं यह रियलेटी है अज़ जब इस वीडियो को आप लोग पूरा δीखляः तब आपको लांशर में पता चलेगा कि ऐसा किसीम का खेसारी लाल इनसान है। दोस्तो ये स्क्रीन पर वही बुढ़ा बेगती जो खेसारी लाल को आज ऐसे थे और आज यहां तक पहुँचा दिये हैं और इन ही लोगों के बदौवलत आज खेसारी लाल यादव कुछ गा रहे हैं और कुछ बरे नाम कर लिए दोस्तों मैं मानता हूँ कि हर इंसान के पास टैलेंट होता है तभी हो पता है लेकिन दोस्तों आप अगर सही से अगर खेसाई लाल यादव का फैन है तो सही से और दिमाग से सोचिए कि भाई जो इंसान आपको जब आप कुछ नहीं थे तब आपके साथ में था और आपका हर वो बात यानि कि हर ख्याल रखता था लेकिन जब आप एक बड़े इंसान हो गए है आपके पास लाखो रुफे हो गए है तब आप उसको छोड़ देते हैं जो आपके साथ गाते थे बजाते थे उन सभी लोगों को आप फान तक भी नहीं उठाते हैं पलस में एक बार देखने हैं या मिलने तो दूर के बात है आप एक वेर फान भी उसका नहीं उठाते हैं तो सोचिए कितना स्रम सार बात है कि भाई आप एक बड़े इंसान बन गए तो आप अपने पीछे के अतीत को फूल गए हैं क्योंकि ये बात तो सत्ते है कि आपको इस्टार बनाने में इन लोगों का बहुत बरा हाथ है तो आप समझ गे होंगे कि मैं कहना क्या चाह रहा था अब सब धियान से अगर इस वीडियो को देखिएगा तो इस वीडियो में जो खेसाईलाल पहले ऐसे दिख रहे थे और अब ऐसे दिख रहे हैं तो इसके पीछे बस इन लोगों का हाथ है जो इस क्रीन पर देख रहे हैं आप लोग भी यहां तक देखी लिए हैं तो इस वीडियो को इतना ज़्यादा सेर किजिए कि उनके टीम तक पहुँचे और साइध इन लोगों को मदद मिल सके और ये अच्छा से अच्छा फिर गाना बजाना में आ जाए और इनको कुछ पैसा मिल जाए उनके तरब से ताकि इनका परिवार और घर परिवार जल सके तो दोस्तों उमीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा अगर पसंद आया है और कुछ जनकारी मिला है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसी परकार का जनकारी बेगरा और भोशपुरी का नियुज कोई भी जानने के लिए सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फिर मिलते हैं कोई अगले बारा वीडियो के साथ तब तक लिए नमस्ते पराम लव यू जय हिंद वन्दे मात्रम